नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज आप लोग हमारी खुशी का अंदाज़ा लगा चुके होंगे कि हालांकि ये चीज़ें जो है बताने के लायक नहीं थी कि मैं क्या कर रहा हूँ या कैसे है, लेकिन मैंने बताना जायज़ समझा। और ये ब्लैक चश्मा आप देख रहे होंगे, एक खुशी का परिचायक है। मेरा कोई उद्देश्य नहीं है कि हीरो बनना, एक खुशी का परिचायक है, इस वजह से मैंने इसे पहना है। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, क्योंकि आपके प्यार और आशीर्वाद से ही गूगल एडसेंस का जो पिन होता है हमारे लिए, देखिएगा मैं एक छोटा यूट्यूब पर काम करने वाला व्यक्ति हूँ, बहुत ही छोटा, ठीक है। तो हमारे लिए गूगल एडसेंस का पिन आना काफ़ी मायने रखता है। और ये चीज़ें बताने लायक नहीं थी कि कुछ लोग समझेंगे कि ये जो है अपने चैनल को प्रमोट करने के लिए कह रहे हैं। मेरा ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है कि मेरा चैनल प्रमोट हो एडसेंस पिन लाने की वजह से। मैं केवल और केवल यह चीज़ें इस वजह से दिखा रहा हूँ क्योंकि आप लोगों से मेरा जो आत्मीय संबंध बन चुका है, उस आत्मीय संबंध को दर्शाने दर्शाने के लिए आप लोगों के ही प्यार और आशीर्वाद से आज गूगल और एडसेंस पिन हमारे पास आया है। इसी पिन से जो है आगे की पेमेंट प्रक्रिया प्रारंभ होती है, ठीक है। आप सभी लोग जानते ही होंगे कि गूगल एडसेंस पिन कैसे होता है, क्या आता है। अब हम इसके बारे में नहीं बताएंगे कि गूगल एडसेंस पिन को कैसे डाला जाता है, यह हमारे विषय की चीज़ें नहीं है। लेकिन इतना ज़रूर मैं कहूँगा कि जो गूगल एडसेंस का पिन है वो वर्तमान में मेरे हाथ में आ चुका है। और गूगल एडसेंस पिन लाइएगा, आपके सामने ये जो दिखाई दे रहा है, शायद कैमरे में पूरा पूरा दिखाई दे रहा हो, थोड़ा सा कैमरा टच करिएगा, देखिएगा। गूगल एडसेंस का पिन यही है, ठीक है। इसके अंदर पिन है, अब उस पिन को मैं नहीं दिखा सकता हूँ सिक्योरिटी पर्पज से, लेकिन ये ऐसे ही होता है गूगल एडसेंस, ठीक है। इस पे इस पिन को आने के बाद ही आप लोगों का जो प्यार और आशीर्वाद हमें मिलता है, यूट्यूब की तरफ से जो पेमेंट मिलता है, वो पेमेंट जो है इसके बाद ही शुरू होता है, ठीक है। मैंने अपना चैनल क्रिएट किया था, एजुकेशनल चैनल, लॉकडाउन में। 24 फरवरी 2020 को मैंने यूट्यूब पर अपना पहला वीडियो डाला था और वह वीडियो जो है शब्दों के उच्चारण स्थान याद करने पर था। हालांकि वह वीडियो बिल्कुल बिल्कुल मजाक में बनाया गया था। मैंने नहीं सोचा था कितने लोग हमसे जुड़ेंगे और देखेंगे। मैंने केवल मजाक के तौर पर वीडियो बनाया था और वह वीडियो आप लोगों के बीच पहुंचा। धीरे धीरे लॉकडाउन में होता क्या था, लॉकडाउन में मन नहीं लगता था बैठे बैठे, तो हमने जो है लगातार वीडियो डालना प्रारंभ रखा, अर्थात कॉन्टीन्यूसली वीडियो मैंने डालता रहा। और धीरे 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 एक दो वीडियो, दो तीन वीडियो, चार वीडियो उसमें से वायरल होती गई और आप लोग हमसे जुड़ते चले गए। धीरे धीरे एक कारवां बढ़ रहा है और वर्तमान में चौवालीस सौ के समथिंग सब्सक्राइबर्स हैं। और आप लोगों के प्यार के तौर पे जब चैनल मोनेटाइज हुआ था उस दिन सबसे बड़ा खुशी मुझे हुआ था। एक जो यूट्यूब पर काम करता है व्यक्ति, उसके लिए सबसे बड़ी खुशी जिस दिन चैनल मोनेटाइज होता है उस दिन होता है। जब चैनल मोनेटाइज हुआ था तो मैंने सोचा आप लोगों को बताया जाए, तो मैंने सोचा कि कोई बड़ी बात नहीं है, जब ऐड आएगा चैनल पे तो आप सभी लोग खुद ही जान जाएंगे कि चैनल मोनेटाइज हो गया है, आपका चैनल मोनेटाइज हो गया है।
आज जब गूगल एडसेंस का पिन आया तो मेरे समझ में आया कि मैं जो है एक बार आपको जो है इससे जो है क्लियरिफाई कर दूं, क्योंकि ये आपका ही दिया हुआ सब कुछ है, मेरा इसमें कोई योगदान नहीं है। मैं वीडियो, मेरी तरह कई लोग वीडियो बनाते हैं, मेरी तरह कई लोग सपने देखते हैं, लेकिन पूरा उनमें से बहुत ही कम लोगों का होता है। यूट्यूब पर सक्सेस जो लोग होते हैं बहुत ही कम होते हैं, रेयर केस में लोग सक्सेस होते हैं। तो बहुत लोग वीडियो बनाते हैं, लेकिन आप लोगों ने जिस तरीके से हमें प्यार दिया है वो काबिले तारीफ है। और हमेशा अपने इस जीवन में मैं आपका हृदय से आभारी रहूंगा कि आप लोगों ने जो प्यार दिया है। और एक चीज़ मैं और कहूँगा, अब मैं बात कर लेता हूँ गूगल एडसेंस के बारे में बात हो गई है। जब मैं शुरुआत में वीडियो बनाता था तो मेरा भाई जिसका नाम निखिल है वो बहुत ज़्यादा सहयोग करता था। तो निखिल को आप देखना चाहेंगे तो मैं चाहूँगा कि निखिल को आप देख लीजिए, क्योंकि जब मैं क्लचर से पकड़ करके वीडियो बनाता था, ईंटे पे रख करके वीडियो बनाता था, मेरे पास स्टैंड नहीं होता था, मेरे पास माइक नहीं होता था, टूटी मोबाइल से वीडियो बनाता था, तो उस समय सहयोग बहुत ज़्यादा किए हैं। आइए निखिल को हम दिखा देते हैं निखिल कैसे हैं। हमारे छोटे भाई हैं, ये है निखिल। ये जो है बहुत ज़्यादा सहयोग करते हैं हमारे वीडियो को बनाने में। आज भी जो है वीडियो को बनाने में यही सहयोग कर रहे हैं और यही जो है कैमरे की भूमिका में है। ठीक है, चलिए अब हम आपके सामने बात करते हैं। निखिल की परिचर्चा कर दिए। निखिल जो है बहुत ही ज़्यादा हमें सहयोग करते हैं यूट्यूब का वीडियो बनाने में। यहाँ तक कि आप जो देखते हैं एडिटिंग का काम भी लगभग लगभग कर लेते हैं, थंबनेल भी बना लेते हैं, सब कुछ काम यही करते हैं। ऑनलाइन सारी जिम्मेदारी इनकी है, छोटा है लेकिन बहुत कुछ जानते हैं। हालांकि हम लोगों का भी धीरे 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 दिमाग खुल रहा है ऑनलाइन की दुनिया में, धीरे धीरे हम भी ज़्यादा चीज़ें जान गए हैं, ऐसी बात नहीं है। अब हम आपसे एक चीज़ कहते हैं जो आप लोग कहते हैं कि सक्सेस, जो सफलता होती है। मित्रों, सफलता जो है एक दिन में नहीं मिलती है, लेकिन जब आप कंटिन्यूअसली काम करेंगे तो इतना सौ परसेंट है सफलता आपको जरूर मिलेगी। जैसे कोई मित्र दिल्ली पुलिस का एग्जाम हुआ था, हमारे एक मित्र थे, बहुत ही खास मित्र थे, और उन्होंने अच्छी तैयारी की थी और दिल्ली पुलिस में इनका नहीं हुआ था। वो हमारे पास फ़ोन करते हैं और कहते हैं भैया हमारा दिल्ली पुलिस में नहीं हुआ, हम बहुत परेशान हैं, हम टूट गए हैं। तो मैं आज एक कम्युनिटी पर पोस्ट डाला था, उस पोस्ट पे मैंने लिखा था कि असफलताओं से नहीं घबराइए, जो आपको असफलता मिलती है वो आपको ज़िंदगी में कुछ न कुछ सीख देती है। मैंने कहा था कि जब कोई शेर बड़ा शिकार करता है, जब कोई शेर बड़ा शिकार करता है तो दो कदम पीछे खींचता है। बिना दो कदम पीछे खींचे आप बड़ी चीज़ नहीं हासिल कर सकते हैं। अर्थात अगर आप कोई बड़ी सफलता आपके हाथ में लगने वाली है तो आप छोटी असफलताओं पर घबराइए मत। हो सकता है आप दिल्ली पुलिस के लिए बने ही ना हो, आप किसी और के लिए बने हो। मैं इतना दावे के साथ कह सकता हूं, जो हमारे मित्र कई काफ़ी दिनों से कॉम्पिटेटिव परीक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, अर्थात वो कंपटीशन के क्षेत्र में जुड़े हुए हैं, मैं इतना दावे के साथ कह सकता हूं आने वाले समय में आपके हाथ में तीन से चार ज्वाइनिंग लेटर होगा, आपके माता-पिता के सामने तीन से चार ज्वाइनिंग लेटर होगा, और आप उनसे पूछेंगे कि भैया पिताजी एंड माताजी, दादाजी, दादी जी, हम इसमें से कौन सा सिलेक्ट करें।
चॉइस करना पड़ेगा आपको। वो कब संभव होगा? जब आप अपनी सफलता, जब आप अपने संघर्ष को नहीं छोड़ेंगे। जो आज आप संघर्ष कर रहे हैं, अगर इस संघर्ष को छोटी सी सफलता, छोटी सी असफलता पर छोड़ देते हैं, तो जायज़ सी बात है कि आने वाले वक्त में आप असफल ही रह जाएंगे। आप छोड़ चुके हैं काम करना, लेकिन अगर आप काम करना नहीं छोड़ते हैं तो ईश्वर पर विश्वास रखिए, धैर्य से काम रखिए, सफलता आपको जरूर मिलेगी, कंफर्मली 110 परसेंट। बाद हमें मिला था गूगल एडसेंस के रूप में, गूगल एडसेंस के पिन के रूप में। पहली बार जब मैं यूट्यूब पर काम कर रहा इस पीरियड, अभी तक सारी चीज़ें जो है ऑनलाइन ही चलती थी, लेकिन पहली बार यूट्यूब की तरफ से कोई हार्ड कॉपी हमें हाथ में आई है, तो थोड़ा सा आप लोगों की वजह से मुझे खुशी है, ठीक है। तो आप लोग इसी तरीके से प्यार और आशीर्वाद बनाए रखिएगा। जिस तरीके से आप सपोर्ट कर रहे हैं वह भी मेरे लिए बहुत ज़्यादा है, मेरी कल्पना से भी ज़्यादा है। मैं इतना कल्पना नहीं किया था, ठीक है। तो चलिएगा आगे वीडियो बना करके मैं आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट देने का प्रयास करूंगा, अच्छे से अच्छा जो है आपको गाइडेंस देने का प्रयास करूंगा और आने वाले समय में मैं आपके लिए ही काम करूंगा। धन्यवाद आप सभी का वीडियो को देखने के लिए और इतना प्यार और आशीर्वाद बनाए रखने के लिए। आपका सहृदय नितिन उपाध्याय आभार व्यक्त करता है।